नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi ऑर्गेनिक डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे थनैला का घरेलू उपचार और थनैला को जांच कैसे करें, चेक कैसे करें। पशु में अगर थनैला रोग को चेक करना है तो कैसे करना है। थनैला रोग, थनैला किसी भी प्रकार के विषाणु, किसी भी प्रकार के थन में संक्रमण को थनैला कहते हैं। थनैला दो प्रकार के होता है। थनैला पहला जो जिसमें कोई लक्षण नहीं दिखाई देता है, गाय दूध देता है तो फटा फटा रहता है, उसे सब क्लिनिकल थनैला कहते हैं।
बछड़ियाँ पैदा होते ही कमजोर और दुर्बल या फिर आँखों से दिखाई तक नहीं देता।
और दूसरा है क्लिनिकल थनैला जिसमें थन सूज जाता है, हार्ड हो जाता है, क्लिनिकल थनैला कहते हैं। लक्षण थन में सूजन, दूध नहीं आना, खून आना, दूध का थक्का जमना, थन सूख जाना आदि लक्षण है। जांचना 2 ml पर दूध में थक्का जम जाता है तो थनैला है। इसका इलाज कर सकते हैं नेचुरली या प्राकृतिक ढंग से। बहुत सारे एलोवेरा 300 ग्राम, हल्दी डेढ़ सौ ग्राम और चूना 50 ग्राम लेकर के, चूना 15 ग्राम लेकर के तीनों को मिक्स करें, मिक्सी में पीसना है और गाढ़ा लाल पेस्ट बनाकर इसे थनों में लगाना है। दो से तीन घंटे में एक बार ज़रूर लगाएं। इंजेक्शन है इसका मेस्टिन एच एस नेफुरान कंपनी का है, मेडस्टिन मेडस्टिन एच एस नेफुरान कंपनी का है। पेनिक्योर डी एक ट्यूब प्रत्येक छेनी में पाँच से छः दिन देना है, सिरिंज या नीडल से चढ़ाना रहता है। इंजेक्शन है भेटा कैप प्लस, भेटा केयर 450 ग्राम, नियोप्रोफिन जायडस कंपनी का है 15 ग्राम और आइसोफ्लूड 5 एम एल। पहला इंजेक्शन था भेटा cap V E T A C E P H plus भेट भेटा केयर कंपनी 450 ग्राम और N E O P R O F E N Zydus company का है, 15 ग्राम लेना है। और तीसरा है आइसोफ्लूड I S O F L U D पाँच एम एल।
ये ट्रीटमेंट तीन दिन तक चलता है। ये अंग्रेजी इलाज हो गया।
अगर ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।
करना है। अगर लाल दवा नहीं है तो हरे नीम के पत्ते पानी में उबालकर थनों को धुलाई करना है। 100 एम एल देसी शराब, 50 से 60 एम एल कपूर और आधा लीटर सरसों का तेल मिलाकर पशु के थन के आसपास लगाना है। ये भी एक इलाज है। और 250 ग्राम पुराना गुड़, 500 ग्राम दही मिलाकर पशु को दिन में दो बार देना है। 25 ग्राम पिसी हुई काली मिर्च, 50 ग्राम नींबू का रस और 200 ग्राम शुद्ध देसी घी मिलाकर रोग काल तक आवश्यकता अनुसार निर्धारित कर रोग की दशा के आधार पर पिलाएं। इसे मैनेजमेंट प्रबंधन का बीमारी भी कहते हैं। दूध दूहते हैं तो हाथों को साफ करें और सैड को साफ सफाई रखें, डंक और मूत्र ना रखें। प्लीज़ डर्टी प्लेस नहीं रखना है। दूध निकालने के वो ये डेढ़ घंटे तक गाय को बैठने नहीं देना है। ऑक्सीटॉक्सी हार्मोन दूध दुहने के बाद निकालना है, निकलता है। उस समय नलियां खुली रहती है। पशु के जब हम दूध दूहते हैं तो ऑक्सीटॉक्सी हार्मोन एक्टिव हो जाता है और दूध निकालने के बाद भी आधे से एक घंटे तक एक्टिव रहता है। उस समय उनकी छेनी या जो उनका थन का नलिका खुली रहती है तो जानवर नीचे बैठने पर जीवाणु विषाणु उस नलिका से प्रवेश कर जाते हैं तो थनैला होने का खतरा बढ़ जाता है। <coughs> पशु के थनैला रोग को चेक करना, थनैला है या नहीं। सबसे पहले 1ग्लास पानी लेना है, कपड़ा धोने वाला वाले सर्फ़ 1 चम्मच लेना है। <coughs> 1 गिलास पानी में 1 चम्मच सर्फ़ डालकर पानी में मिलाएं। जिस पशु को चेक करना है एक कटोरी में उसका दूध लेना है। एक कटोरी के अंदर 5 चम्मच दूध की डालना है। सर्फ़ के पानी 1 चम्मच मिक्स करना है। ये दूध या तो पतला रहेगा या जेल नुमा हो जाएगा। अगर दूध जेल नुमा हो जाता है तो थनैला है, अगर दूध पानी की तरह है तो नहीं है। दोस्तों, ये थी कैसे इलाज करें और कैसे टेस्ट करें। Thank you, धन्यवाद।